Audio Jungle.
दोस्तों मैं आप सभी के लिए डेली अपडेट बनाता हूँ। बॉडी बिल्डर के फिजिक पे हम बात करते हैं, एनालिसिस करते हैं एंड कोई भी कंट्रोवर्सी हम कवर नहीं करते, नेगेटिविटी फिटनेस इंडस्ट्री में नहीं फैलाते। बट स्टिल दोस्तों आप पॉजिटिव चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते तो I don't know कि आपको क्या करना है। बट स्टिल दोस्तों ये मेरा काम है कि मैं आपके लिए daily time to time fresh update लाऊँ एंड आप ये सारे कंटेंट्स को एंजॉय करो। All right guys, so very first update from Brian Ansley. And जैसे कि तीन साल वो क्रिस बमस्टेड से हार रहे, फिर भी चौथे टाइम वो ट्राई करने वाले अपने टाइटल को दोबारा क्लेम करने के लिए। एंड दोस्तों वो हार ज़रूर है बट टॉप थ्री में लगातार आना तीन साल तक ये भी एक मुश्किल चीज़ होती है जो कि उन्होंने करके दिखाया, बिकॉज उनकी कंडीशन ऑन पॉइंट रहती है। एंड अभी करंट फिजिक अपडेट आप देख सकते हो, पूरी छिली हुई फिजिक उनकी लग रही है। I know कि डिप्लेटेड है बट वो दोस्तों स्टेज पे हमेशा कंडीशन ब्रिंग करते, कभी भी वो असफल नहीं होती कंडीशन लाने में। तो ये भी एक चैंपियन वाली बात है। बट स्टिल उनकी फ्रेम अच्छी खासी ठीक ठाक फ्रेम है, बट जो क्रिस बमस्टेड एंड बाकी के एथलीट की फ्रेम है जैसे रफ डीजल एंड जो मिरेकल बियर जिनका यूज़र नेम है इंस्टाग्राम, उनकी जो फिजिक है, उनकी जो फ्रेम है वो classic के लिए ज़्यादा प्रायोरिटी देने वाली है। तो अभी ब्रायन अंसली देखते हैं कि इस साल क्या होने वाला है, बिकॉज ये प्रॉबेबली उनके classic करियर का लास्ट ईयर होने वाला है, इसे वो खुद बताते हैं। Second update straight from team Farah, जो कि ब्लेसिंग्स अवोदिबो एंड बैक का शॉट कितना अच्छा लग रहा है। एंड वो कैप्शन में लिखते हैं कि classic, मतलब ये classic पोज वो हिट कर रहे हैं एंड ओवरऑल अच्छे लग रहे हैं। बट स्टिल दोस्तों उनकी लोअर बॉडी अभी भी अपर बॉडी को मैच नहीं करते, डिसबैलेंस फिजिक लगती है। जैसे कि एंड्रू जैक भी हो गए, वो भी टीम फरा के मेंबर है, बट उनकी लोअर बॉडी काफ़ी हद तक अच्छी है। एंड मुझे लगता है पूरे लाइनअप में वो डोमिनेट करने वाले मेंस ओपन बॉडी बिल्डिंग में इस साल, बिकॉज कंडीशन तो ब्रिंग करते ही करते हैं, बट उनकी लोअर बॉडी भी अच्छी है। बट अगर ब्लेसिंग अवोदिबो की बात करूँ देन मुझे लगता है कि अगर एक साल ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में जब वो आएंगे, कोई प्रो शो खेलेंगे, देन डेफिनेटली उनको लोअर बॉडी पे काम करते आना चाहिए, बिकॉज ओवरऑल बॉडी अच्छी है एंड आगे जाके एक टॉप फाइव में आने की फिजिक एंड जज्बा वो रखते हैं। Next update from Bhuwan Chauhan, जैसे कि वर्कआउट के टाइम अपना कोर सेक्शन वो दिखा रहे स्टोरी पे, देख सकते हो ऑब्लिक्स एंड एप्स पे उन्होंने इस साल कितना ज़्यादा वर्क किया है, बिकॉज दो साल पहले उनका कोर इतना अच्छा नहीं लगता था, इंप्रेसिव नहीं लगता था। बट दोस्तों मैंने ऑब्जर्व किया है कि जो वो पीक वीक में डालते फोटो या फिर स्टोरेज डालते तब उनका मिड सेक्शन काफ़ी अच्छा लगता है, बट जब वो कार्ब लोड करते कुछ ना कुछ दिक्कत होती है एंड वो मिड सेक्शन टाइट नहीं लगता, बिकॉज जब उनका mid section and obliques tight दिखने लगेंगे गाइस, शार्प दिखने लगेंगे, देन डेफिनेटली वो गाइस शो भी जीत सकते हैं एंड टॉप प्लेसिंग जरूर सिक्योर कर सकते हैं, बिकॉज उनके साथ वही दिक्कत है उनकी कोर। तो मुझे लगता है दोस्तों ये जो कंडीशन दिखाते हैं पीक वीक में वो डेफिनेटली उनको स्टेज पे लाना चाहिए। अगर कार्ब लोड ज़्यादा करके कोर में प्रॉब्लम हो रहा है देन डेफिनेटली वो प्रोटोकॉल्स को चेंज कर सकते हैं। ऑब्वियसली वो हमसे ज़्यादा जानते हैं एंड डेफिनेटली वो अपने बॉडी को अलग प्रोटोकॉल्स इस टाइम फॉलो करेंगे, ऐसा मुझे डीपली लगता है।
अगला अपडेट आता है michael Krizo की तरफ से। एंड दोस्तों जितना ये बंदा वैस्कुलर है, मुझे नहीं लगता कि 2022 लाइनअप में इतना वैस्कुलर कोई बंदा है। पूरे वेंस वगैरह पॉपअप होते हैं and huge muscle mass carry करते हैं एंड मसल क्वालिटी भी उनकी काफ़ी अच्छी है, स्टेज पे देखना उनको लोग पसंद करते हैं। एंड ये भी बहुत हाइप वाले एथलीट है, बल्कि बहुत सारे लोग इनको टॉप टेन में प्रिडिक्ट नहीं करे, बट स्टिल ये उनका पहला ओलंपिया, उनको टाइम लगेगा, बट एक अच्छा पोटेंशियल जरूर रखते हैं because genetics उनके साथ है। Next we are moving to Ruff Diesel. And दोस्तों जिस तेज़ी से वो अपडेट दे रहे हैं इस साल मुझे काफ़ी कॉन्फिडेंट लग रहे हैं। एंड बल्कि क्रिस बमस्टेड वहाँ पे दरार बन के खड़े हैं, जो कि इस साल ज़्यादा अपडेट नहीं दे रहे हैं, मतलब अपडेट ही नहीं दिया उन्होंने फुल बॉडी, बट उनकी तरफ से जो कुछ अपडेट दे रहे हैं रफ डीजल दे रहे हैं। दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल हारना जीतना एक अलग बात है, बट एथलीट का एक रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो हंड्रेड परसेंट they and Ruff Diesel is giving hundred percent this year. तो मुझे लगता है दोस्तों यही उनकी विन है। एंड डेफिनेटली अगर हार गए देन उनको रिग्रेट नहीं होगा बिकॉज उन्होंने हंड्रेड परसेंट दिया है, जीत भी गए तो दोस्तों उन्होंने हंड्रेड परसेंट दिया है। तो ओवरऑल फिजिक अच्छी कैरी करते हैं, हमेशा से कैरी करते हैं दोस्तों, बट जो क्रिस बमस्टेड है वो अनदर लेवल पे खुद का बॉडी का स्टैंडर्ड उन्होंने सेट करके रखा है। बट अगर क्रिस बमस्टेड नहीं होते देन मेरे नज़र में विनर जो है वो रफ डीजल ही कंफर्म होते। Next update from four time men's physique Olympia champion Jeremy Buendia. And दोस्तों जिस तरीके से वो 2023 के लिए अभी से प्रेप कर रहे हैं दोस्तों इसे कहते हैं चैंपियन वाला माइंडसेट एंड चैंपियन वाला डेली रूटीन। बिकॉज दोस्तों अभी बहुत टाइम है 2023 ओलंपिया के लिए एंड वो तो डायरेक्ट क्वालिफाई, उनको प्रो शो भी नहीं खेलना है, फिर भी जिस तरीके से इंप्रूवमेंट कर रहे हैं दोस्तों ये फोकस है उनका। एंड काफ़ी सारी दिक्कतें उनके साथ चल रही थी, नहीं तो उन्होंने पहले ही कम किया होता। But best wishes for Jeremy Buendia because अच्छा खासा मसल मास उन्होंने पुट करके रखा है एंड लोअर बॉडी भी आप देख सकते हो, ओवरऑल बैलेंस फिजिक है। बट देखते हैं कि वो अपने कोर को कितनी हद तक इंप्रूव कर सकते हैं। Next update from caikipro, इसे अपडेट नहीं कह सकते हो आप, बट दोस्तों जिस हद तक इनका फेस सकिन हुआ है इस साल, मुझे लगता है कि कोई भी एथलीट का नहीं होगा पूरे ओलंपिया लाइनअप में कौन से भी कैटेगरी में। उन्होंने मुझे लास्ट ईयर जॉर्ज पीटरसन की याद दिलाई है एंड uh, इतना ज़्यादा उन्होंने सफ़र किया हुआ है, उनके फेस से नज़र आता है, बट जेनेटिकली उनका फेस ऐसे ही रहता है ऑल द ईयर. बट दोस्तों काफ़ी हद तक उन्होंने कंट्रोल करके रखा है। एंड पीक वीक में uh, मतलब उन्होंने ज़्यादा अपडेट भी नहीं दिए है एंड पीक वीक उनकी एक कंडीशन है, फेस से आप uh, अंदाज़ा लगा सकते हो किस तरीके से वो पूरी ट्राई फिजिक कैरी कर रहे होंगे। तो देखते हैं इस साल उनकी प्लेसिंग्स अपर होती जाती है ओलंपिया में मेंस फिजिक में, या फिर फिर से वो फोर्थ पोजीशन पे आता है। सो लेट्स सी, देखने लायक होगा। अगला अपडेट आता है दोस्तों चार्ल्स ग्रिफिन की तरफ से। एंड I know कि आज बहुत सारे अपडेट है, बट आप तंग मत होना पहली बात तो, बिकॉज दो तीन दिन से लो आप, काफ़ी अपडेट आपको देखने हैं एंड काफ़ी खुशी आपको मिल सकती है, इसलिए हम थोड़ा मसाला लगा के अपडेट्स पे बात कर रहे हैं। डेफिनेटली आप कमेंट सेक्शन में आप भी बोलना, आपको मैं कमेंट में रिप्लाई भी दूंगा एंड कमेंट्स में भी हम बातें करेंगे अगर आप फ्री हो तो।
तो दोस्तों जो चार्ल्स ग्रिफिन है उनके हैमस्ट्रिंग में एक ओ शेप का वेंस उनका रेडी हुआ है या फिर शो कर रहा है, तो वो कहते हैं you see the Olympia here. मतलब दोस्तों ओलंपिया में टॉप 16 पोजीशंस को प्रायोरिटी दी जाती है एंड उनको कंसिडर किया जाता है, बट फिर भी 16 का नंबर का जो बॉडी बिल्डर होता है वो भी एक इसी माइंड सेट से जाता है कि उसको चैंपियन बनना है। एंड जैसे चल रहे हैं चार्ल्स ग्रिफिन, मुझे लगता है कि टॉप 12 में तो आ सकते हैं, बट फिर भी वो चैंपियन वाला माइंडसेट रखना ये बहुत ही काफ़ी अच्छी बात होती है। ये ओनली बॉडी बिल्डर में ही दिखाई मिलता है इस लेवल की motivation. So physique on point चल रहे हैं, देखते हैं इनके लिए मैं काफ़ी एक्साइटेड हूँ। So this is all about today's video, जो कि मैंने अपडेट कवर करे, उन पे थोड़ी बहुत बातें भी की रहे हमने। तो अभी आपका काम है कि आप कमेंट सेक्शन में बातें करो, बातें करना स्टार्ट करो एंड मैं रिप्लाई में तो आपके लिए हाजिर हूँ ऑल द टाइम. एंड, uh, वही कहूँगा कि सब्सक्राइब करो यार, बिकॉज अभी पॉजिटिव कंटेंट है दोस्तों, कोई नेगेटिविटी नहीं फैला रहा हूँ मैं। सो आई होप कि आप मुझे सपोर्ट करोगे, एक दिन हमारे सब्सक्राइबर्स एंड व्यूज़ तेज़ी से बढ़ने लगेंगे। So thank you so much watching it, see you soon and love you all.